एक और वीडियो अप्डेट करने जा रहे हैं आज है 31 में 2024 31 माई 2024 शाम के 5.5 बज रहे तो पॉसिबली ये वीडियो कली अप्लोड हो पाएगा यानि 1st of June को ठीक है तो ये वीडियो हमारा आज का जो टॉपिक है इसमें मैं 5 रुपीज के जो कॉपर निकल के सिखे 6 ग्राम क ठीक है इसमें कौन से ऐसा सिखे है जो 50-60,000 रुपे तक भी विका है वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा और भी उसी से टॉपिक से रिलेटेट 1 रुपे के फ्लोरल डिजाइन वाले सन 2010 के सिखे और 2 रुपे के फ्लोरल डिजाइन वाले सन 2010 के सिखे इनकी भी वैलुएशन 6,000 से लेके 15-16,000 तक भी रही है तो वो कौन से इसे सिक्के हैं आज हम अपने इस वीडियो में जानेंगे साथ में मैं तोड़ा सा ये बता दूँ के देखिए ऐसा है कि कुछ लोग के पुराने पुराने पार्सल्स भी मैं भी निकाल निकाल के उनको रिपैक करके देने जा रहा हूँ ये एक हमारे मेंबर थे है मेंबर एक्शुली राजिस्तान से चंदुवाई नाम है इनका इनके काफी सारे कौाइंस अभी भी मेरे पास रखे हुए ये मुझे बोल नहीं रहे है लेकिन अभी मैं कुछ चीज़े चेक कर रहा था तो ये मुझे याद आए कि इनका भी पार्सल्स रिटन करना है तो जस्ट मैं इसको पहले आपको दिखा देता हूँ काफी सारे कौइंस थे इनके और नोट्स के बंडल भी थे कुछ तो हमने मतलब सेल आउट भी किया है लेकिन जो कुछ रहे गया था मेरे पास जो अब उनको रिटन करने वालों में वो भी दिखा देता हूँ आपको ये एज़िटीज रखा हुआ है इनका जो भी कौइंस वगिरा थे ये देख सकते आप उन्होंने ऐसे पैकिंग करके भेजा था मुझे ये सारे रिपब्लिक इंडिया के भी इन्होंने कौइंस भेजे थे मुझे और तरह क्याल से ब्रिटिश वगिरा के भी कौइंस थे अब इसमें जो भी है एज़िटीज सब रखा हुआ है ये देखिए आप इसमें मुगल्स के भी कौइं है हाला कि इन्होंने मंगाया नहीं है भी इनसे मेरी बात होगी फिर उसके बाद मैं जो भी इनको रिटन करना होगा रिटन कर दूँगा अब ये मुगल्स वगे रखे के कौइंस के उपर मेरा आगे चलके थोड़ा सा काम होने वाला है क्योंकि एप पर मैं अबडेट करने जा रहा हूँ तो जाहिर से बाद है उस पर मुझे अपने स्टेडी बढ़ानी पड़ेगी तो उस बेस पर फिर जो भी कौइंस मुझे समझ में आएंगे हम उस पर भी हम आगे भी डेलिंग करेंगे ठीक है तो ऐसे बहुत सारे कौइंस इन्हों ने भीच कर रखे। और मेरे काल से बंडल्स भी थे इनके वो मैंने इसमें as it is pack करके ये coins है सौरी ये भी बहुत सारे coins है इसमें तो ये इनको return होने वाले कुछ notes के bundle भी बचे हुए हैं मेरे काल से 2-3 अब वो इसमें है या कई और रखे वो भी देख लूँगा बोलना ये है कि भाई पुराने फिर आप रखके मेरे पास भेजे हो अगर मैं कुछ नहीं बो रहा तो कम से कम आप मुझे एक बार याद दिला दो ऐसा नहों कि बहुत टाइम के बाद फिर मुझे ही वो चीज़े ना मिले हलाकि मैं रखा हूँ तो mostly चीज़े मिल जाती है लेकिन अगर नहीं मिलेगी तो दिक्कत हमारे बीच में हो जाएगी और हमारे बीच में में से इंडर स्टेंडिंग हो जाएगी क्योंकि बहुत सारे कॉइंस हैं एंडल करने होते हैं तो बहराल जैसे कि मैंने बताया था चाहे वो UNC condition में scar where scar शरने के ही coin क्यों ना हो या pouches या UNC set वगेरा लेकिन इसके demand होगी उसको ही हम अपने पास लेंगे और within a month उसको जिनके भी coins sell करवाने के लिए आएंगे within a month उसको sell करके हम payment देने की पूरी कोशिश करेंगे ठीक है तो आज के topic में जो मैं 5 रूपीस के coin बत यह मॉस्को मेंड के coin actually सन 2000 के 5 रूपीस के copper nickel वाले यह भी मॉस्को मेंड के है यह 99 के है ठीक है तो इन में कुछ ऐसे भी coins है अब जैसे यह वाला देखिए 1998 का बॉम्बे मेंड का यह फैट लाइन डाइवरेट वाला यूएंसी कोईन है यह भी मैंने sell किया था भी यह सब रखा हुआ कुछ-कुछ 99 का मेरे पास नौइडा मेंड का यूएंसी में है 99 का अगर फैट लाइन मुंबई मेंड का यूएंसी में मिले तो वह भी काफी दुर तो उसकी वैलेशन कम से कम मैं ही आपको 1000 पर पेग कर सकता हूँ अगर इवनसी ग्रेड में वो सिक्का हो लेकिन अब मैं आपको बुक से ही दिखाने जा रहा हूँ जो ऑक्षन होता है उसमें यह कौईन ऑक्षन हुआ था वो यह वाला कौईन है आप देख सकते है सन 2003 का य प्राइना हुआ यह कौईन निखे अपर आप देख सकते हैं लिका एकसपी की आपको लिका हुँ नजर आ रहा है या एकस्परिमेंटल कौईन इसको कहते है बनने से पहले जो कोईन को experiment जिन पर किया जाता है कुछ coins का design बना के ये वो type के coin होते हैं जो बहुत कम बनते हैं 2, 5, 10, 20, 20 इससे ज़ादा ये नहीं बनते हैं ठीक है जातक मुझे पता है तो ये काफी rare होते हैं अब इसकी pricing जो मैं कहे रहा था 50 से 60 ये pricing में आपको इसकी दिखा देता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं detail यहाँ पे दी हुई है copper nickel 5 रुपिस experimental pattern coin है 2003 ठीक है अब ये इसकी details है और साइड में अशो का pillar है उसके साथ EXPT उबरा हुआ लिखा हुआ है ठीक है और ये graded coin है NGC से ठीक है और आप इसकी grading देख सकते है MS66 यानि कि UNC grade का ये coin है सबसे highest grading यही होती है 66 और very rare लिका हुआ है इसके बारे में estimation price भी आप चेक कर सकते हैं पचास हजार से साथ हजार प्या इसकी valuation डाली गई थी ठीक है तो ये ऐसे भी coin अगर आपको knowledge है हो सकता है किसी के पास ये मिल जाए तो इस type के coins को आप duplicate समझ के या फिर कोई काम का नहीं है समझ के अगर आप किसी को उठा के दे देंगे तो आपको हो सकता है currency में ना भी हो तो 10-20,000 रुपय तो easily मिल सकता है उसका जो आपको नहीं मिल पाएगा तो इसलिए ऐसी बहुत सारी coins की study कि अभी भी मैं भी करी रहा हूं नहीं नहीं चीज़े मुझे पता चल रही है तो मैं आप लोग तक ला रहा हूं और आप लोग को भी यह चीज़ करनी चाहिए और यह सब मैं अपने आप पर डालने वाला हूं डिटेलिंग्स तो आप लोग के बहुत काम आएगा यह फॉर शॉर है ठीक है इसके बाद अब जो हम टॉपिक है जैसे मैंने कहा कि यह वाले जो आप रेर कोईंस एक्सपरिमेंटल के यह भी सारे कोईंस है वन रुपीस टू रुपीस के अब वन रुपीस में आप देखिए 2010 का है कलकत्ता मेंड का है और यह देख सकते हैं आप 2010 का यह बीच वाला एक ग्रेड़ेट कोईन है इसकी भी ग्रेडिंग है और यह मुंबई मेंड का है ठीक है और यह वाला आप देख सकते हैं टू रुपीस हैदराबाद मेंड का है यह भी एक्सपरिमेंटल कोईन है 2010 का टू रुपीस का फ्लोरल डिजाइन का यह एक्सपीटी आपको लिखा हुआ सब के उपर नजर आ होगा तो 2022 का यह ऑक्षन हुआ था उसकी यह मैं आपको एस्टीमेशन प्राइजिंग दिखा रहा हूं तो 2010 का एक उरुपया जो कलकत्ता मेंड का है विदाउट ग्रेडिंग वाला यह भी मेरे ख्याल से लगबग काफी एक्स्ट्रेमली फाइन कंडिशन का था यह कॉइन फिर भी देखें प्राइज 6 से 7000 रुपया इसकी रखी गई थी और इसके अलावा जो बीच में आप देख रहे है 2010 का यह वाला कॉइन जो PCGS से ग्रेड़ेड है इसकी अगर बात करें तो यह 14 से 16 अजार इसकी भी एक्स्ट्रेमेशन प्राइज रखी गई थी और आखिर म भी ऐसे कॉइंस है जो हाई वैल्यू में बिखते हैं वैलेशन इनकी इसलिए है क्योंकि यह काफी दुरलब है वैसे नॉर्मली एक रुपे के जो आम चलन में सिक्के मिलते हैं UNC कंडिशन में भी अगर कोई स्कार के डिगरी का होगा भी तो जाह से जाधा 50 से 100 रुपे में एक सिंगल कॉइन मिल पाएगा आपको उससे ज्यादा उसकी कोई वैल्यू नहीं है उसकी निमस्मेटिस्ट के हिसाप से जो वैल्यूशन होती है फैस वैल्यू तो एक रुपे ही होगी लेकिन जो एक्स्परिमेंटल कॉइन होते हैं इस टाइप के तो इनकी वैल्यूशन देखिए कहां से कहां पहुंच जाती है इसे 5 रुपीस का आपने जो देखा यह 50 से 60,000 रुपे वैल्यूशन रखता है अगर यह मैं कहूं नॉन ग्रेडेड भी हो तो भी मैं कहूंगा कि UNC टाइप की कंडिशन में अगर यह मिल जाए तो भी आपको 30-40,000 रुपे इसली द पाइन के अगर वैल्यूशन पकड़ के चलेंगे नॉर्मल वह सिक्का पांच रुपे का 10-20 रुपे से जाधा वैल्यूशन नहीं रखता यूंसी ग्रेड में ठीक हां उसमें अगर कोई एरर वगेर होगा तो बातल है लेकिन नॉर्मल जो है उसकी वैल्यूशन उससे ही गई होगी तो ठीक है आज का वीडियो बस यहीं पर एंड करता हूँ इस उम्मीद से आज की वीडियो से भी आपको कुछ नकुछ सीखने समय बिलाओगा बाइ